हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार और स्वागत है आपका आपके favourite YouTube channel exam cracker में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं लेके आया हूं पांच अलग टाइप के क्वेश्चन जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो आप वीडियो पूरी देखना, एक भी स्टेप स्किप नहीं करना है, क्योंकि मैं सभी क्वेश्चंस के लिए अलग से टिप्स बताने वाला हूं। सभी पांचों क्वेश्चन एक दूसरे से रिलेटेड नहीं है, हर क्वेश्चन के लिए अलग से मेथड है सोल्व करने का। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं इस क्वेश्चन के साथ। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, count the number of cubes in this figure. ये जो फिगर है इसमें कितने क्यूब्स हैं उसकी काउंटिंग करनी है। तो जब भी हमें क्यूब्स की काउंटिंग करनी हो तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखना है यहाँ पर किसी क्यूब के नीचे गैप तो नहीं है। देखिए यहाँ पर सभी क्यूब एक दूसरे के ऊपर रखे गए हैं और नीचे गैप नहीं है, ऊपर ही गैप है। अब इस टाइप के क्यूब को काउंट कैसे करते हैं, सबसे पहले ये देखिए यहाँ पर एक क्यूब है सबसे नीचे, तो इसको एक नंबर दे दिया। इसके आगे ये दो क्यूब हैं, क्योंकि इसके नीचे एक और क्यूब है, इसको दो नंबर दे दिया। यहाँ पर ये जो क्यूब है इसके नीचे दो और हैं, मतलब यहाँ पर इस लाइन में तीन क्यूब हैं, इसको नंबर तीन दे दिया। इसके आगे चार नंबर दे देंगे, क्योंकि ये इस रो में, इस कॉलम में चार क्यूब होंगे, तो इसको चार नंबर दे दिया। अब हमने इसको ऐड कर लेना है, तो ये बन जाएंगे one plus two plus three plus four, और ये कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे दस। तो ये आ गए हमारे दस। अब यहाँ से देखेंगे, यहाँ से फिर एक, यहाँ इसके नीचे भी एक है तो दो है टोटल, यहाँ इसके नीचे दो और है तो टोटल हो गए तीन, यहाँ तीन और आ गए, एक जमा दो जमा तीन, टोटल बन गया छः। अब यहाँ देखेंगे, यहाँ फिर से एक है और इसके नीचे एक और है तो टोटल दो हो गए। तो ये करेंगे हम एक जमा दो बराबर है तीन, और देखिए ये सिर्फ एक है तो ये एक, और यहाँ पर अब हम ये जो हमने लास्ट में काउंटिंग करके लिखी है इसका टोटल कर देंगे, तो कितना टोटल आएगा, दस जमा छः सोलह, तीन उन्नीस और एक बीस। तो इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर टोटल क्यूब्स है बीस और हमारा आंसर आ गया ऑप्शन नंबर सेकंड बीस। एक बार फिर से देखते हैं इसको, जहाँ पर क्यूब ऐसे रखे गए हैं तो हम क्या करेंगे, इसकी काउंटिंग करेंगे। यहाँ से शुरू करते हैं। अब ये है एक, क्योंकि इसके नीचे और कोई क्यूब नहीं है, ये है एक, ये है और एक इसके नीचे है तो दो हो गए। यहाँ पर एक ये है और दो इसके नीचे हैं तो टोटल हो गए तीन। यहाँ पर एक क्यूब ये है और इसके नीचे तीन और हैं तो टोटल हो गए चार। अब हम इस रो में ये चारों को टोटल कर लेते हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास दस, चार जमा तीन सात, दो नौ और एक दस। अब इसी तरह से यहाँ पर देखेंगे एक क्यूब ये है, एक ये और एक इसके नीचे, टोटल दो हैं, एक ये और दो इसके नीचे तीन हुए। तो जब इसको काउंटिंग करेंगे तो ये आ जाएंगे तीन जमा दो पाँच जमा एक छः, ये हो गए छः। इसी तरह से यहाँ देखते हैं, एक ये है, एक इसके नीचे और एक ये है, तो ये हो गए दो। जब हम इसकी काउंटिंग करेंगे तो ये तीन आ गए और एक ये बचा, तो टोटल हो गया हमारे पास दस जमा छः सोलह, तीन उन्नीस और एक बीस, और यही हमारा ऑप्शन नंबर बी बोल रहा है। हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर है counting of triangles in this figure. जितने भी ट्राइंगल या त्रिभुज हैं उसकी काउंटिंग करनी है। तो जब भी हम किसी भी ट्राइंगल में ट्राइंगल्स की काउंटिंग करते हैं तो हमें एक रूल पता होना चाहिए कि अगर कोई ट्राइंगल है और उसके वर्टेक्स से लाइंस निकल रही हैं ऐसे, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर कितने ट्राइंगल्स बन रहे हैं इसकी काउंटिंग करने के लिए हम गिनती लिख देते हैं एक दो तीन चार, और फिर इसको टोटल कर देते हैं चार जमा तीन सात जमा दो नौ जमा एक दस। जितनी लाइंस होंगी वहाँ तक काउंटिंग करते हैं और फिर उसको टोटल कर देते हैं, तो उतनी हमारे पास ट्राइंगल आ जाती हैं। इस फिगर में भी हम यही रूल फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले ये जो ट्राइंगल है हम यहाँ पर, यहाँ इसके ऊपर, इसके ऊपर जो ट्राइंगल है उसकी काउंटिंग करेंगे। मैं इसके नीचे वाली ट्राइंगल के नीचे वाली फिगर को पहले हटा रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पर ये ट्राइंगल ऐसे बच गई, जब मैंने नीचे वाली फिगर को हटाया तो यहाँ पर इसकी काउंटिंग करने के लिए हम काउंटिंग लिख देते हैं एक दो तीन, और जब इसका टोटल करेंगे तो ये ट्राइंगल्स बनेंगी इस फिगर में छः। अब इससे नीचे चलते हैं एक स्टेप और। अब एक और स्टेप हम नीचे आए तो हमारी ट्राइंगल बन गई यहाँ तक ए बी सी तक। तो इसमें कितने ट्राइंगल होंगे देखिए, अब हम काउंटिंग करेंगे यहाँ तक एक दो तीन। अब हमारी ट्राइंगल आएगी ए से शुरू होके यहाँ पर ऐसे ऐसे ए से, तो यहाँ पर भी इतनी ही ट्राइंगल बनेंगी one plus two plus three is equal to six. अब इससे नीचे जो हमारी फिगर बन रही है हम उसको ले आते हैं। तो इसके नीचे देखिए ये हमारी फिगर ऐसे बननी थी। अब फिर से हम काउंटिंग करेंगे यहाँ पर तो ट्राइंगल बनेंगी एक दो तीन, इसका मतलब फिर से हमारी सिक्स ट्राइंगल बनेगी। अब इस सारी की सारी ट्राइंगल हम ए जो वर्टेक्स है उससे काउंट कर रहे हैं, तो लेकिन ये पूरी की पूरी ट्राइंगल्स नहीं आई हैं, कुछ ट्राइंगल और बची हुई हैं जो हमने काउंट करनी है।
अभी देखिए हम बी, ये जो पॉइंट है यहाँ से काउंटिंग करते हैं ट्राइंगल की, तो एक ट्राइंगल आएगी, ये देखिए ये छोटी सी ट्राइंगल, और उसके बाद बी से ही शुरू करके एक ट्राइंगल हमारी ये हो जाएगी, ये इतनी बड़ी। फिर बी से इसी पॉइंट से शुरू करके एक ट्राइंगल हमारी ये हो जाएगी इतनी बड़ी, ये सारी की सारी ट्राइंगल। तो कुल ट्राइंगल आ गई, इसका मतलब हमारे पास अब बी पॉइंट से तीन, बी वर्टेक्स से तीन। अब हम सी वर्टेक्स से शुरू करेंगे, तो सी वर्टेक्स से देखिए, सी वर्टेक्स से एक ट्राइंगल हमारी ये आ गई, देखिए एक ये हो गई। और जब हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ तक सी से ही यहाँ तक एक ट्राइंगल ये हो गई। अब सी से आगे बढ़ेंगे तो एक ट्राइंगल ये और हो जाएगी। अब बड़ी ट्राइंगल आ गई, सी बी और इसको डी लिख लेते हैं, एक सी डी बी आ गई, तो तीन ट्राइंगल ये हो गई। अब हमने सभी ट्राइंगल्स की काउंटिंग कर ली है, तो काउंटिंग करते हैं फिर टोटल कितनी ट्राइंगल हो गई, छः जमा छः बारह, छः अठारह, तीन इक्कीस, तीन चौबीस। तो टोटल ट्राइंगल आ गई हमारे पास ट्वेंटी फोर, और ऑप्शन ए ट्वेंटी फोर आंसर ही दे रहा है। और फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आपके साथ एक बात शेयर करना चाहता हूं कि आप, आपका कोई साथी या आपका कोई रिश्तेदार किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए हमारा चैनल है ExamCracker, जिसको आपने अभी ट्यून किया है। आप इसमें मैथ्स के शॉर्ट ट्रिक्स, reasoning की सिंपल और शॉर्ट एक्सप्लेनेशन तथा जीके एग्जाम ओरिएंटेड की वीडियो देख सकते हैं। तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए और अपने फ्रेंड्स को भी रिकमेंड कीजिए। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है फाइंड द मिसिंग नंबर। लुप्त संख्या निकालनी है हमने, और लुप्त संख्या कौन सी है ये। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर तीन कॉलम हैं ऐसे नीचे को और चार रोज हैं इस तरह से। तो हम क्वेश्चन मार्क यहाँ पर जो दिया है वो कोने में है, और जब क्वेश्चन मार्क कोने में होता है तो हम क्या करते हैं, या तो रो वाइज इस तरह से या कॉलम वाइज इस तरह से काउंटिंग करते हैं। इस तरह से हमें सोचना है ये रिलेशन कैसे है। अब देखिए जब हम रो वाइज देखेंगे इसका मतलब यह है नाइन, थ्री और एट में कोई रिलेशन होगा, जैसे छः, छः और छः में है, या फिर पंद्रह, आठ और ग्यारह में होना चाहिए। तो यहाँ पर हमें रो वाइज रिलेशन नहीं मिल रहा है, हम कॉलम वाइज नीचे को, इसका मतलब यह हो सकता है या तो पहली तीन, पहले तीन नंबर्स का चौथे के साथ होगा, या फिर लास्ट के तीन का रिलेशन पहले के साथ हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। हमने हर बार पहले कॉलम में भी, दूसरे कॉलम में भी, तीसरे कॉलम में भी ये रिलेशन फाइंड आउट करना है।
अब देखिए यहाँ पर अगर हम देखेंगे बाहर के नंबर, एक्सट्रीम मोस्ट नंबर, ये दोनों नंबर और इनका टोटल करें तो ये आएगा नाइन प्लस ट्वेल्व ट्वेंटी वन। इसी तरह से जो अंदर के दोनों नंबर हैं इनका टोटल करें तो ये आएगा छः प्लस पंद्रह इक्कीस। इसी तरह से इस नंबर का टोटल और इसका टोटल थ्री प्लस इलेवन फोर्टीन आएगा और इस नंबर का टोटल और इस नंबर का टोटल, इन दोनों का टोटल छः जमा आठ चौदह आ गया। देखिए यहाँ पर टोटल सेम है, इन दोनों में टोटल सेम है। तो यहाँ पर देखते हैं ये जो तीसरा है, तीसरा कॉलम, तो यहाँ पर देखते हैं ये और ये, इसका टोटल भी सेम होना चाहिए जैसे इन दोनों का टोटल सेम आएगा। तो यहाँ है सिक्स प्लस इलेवन, वो आ गया सेवनटीन, तो एट प्लस क्वेश्चन मार्क भी सेवनटीन होना चाहिए, क्योंकि हमने रिलेशन फाइंड आउट कर लिया है। जो बाहर बाहर के नंबर हैं उनका टोटल अंदर के नंबर के बराबर है, जैसे ये दो नंबर। इसी तरह से ये जो बाहर के नंबर हैं उनका टोटल अंदर के नंबर के बराबर है। तो यहाँ पर भी ग्यारह और छः का टोटल बराबर होगा आठ और क्वेश्चन मार्क के बराबर। तो अगर हम एट प्लस क्वेश्चन मार्क देखें तो यहाँ पर हमें नाइन वैल्यू मिलेगी क्वेश्चन मार्क की, क्योंकि जब हम नाइन रखेंगे तो नौ जमा आठ सत्रह होगा और छः जमा ग्यारह भी सत्रह होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हमें नाइन वैल्यू दे रहा है, तो हमारा ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है how many triangles in this figure, इस फिगर में कितने त्रिभुज हैं। तो देखिए यहाँ पर जब भी किसी ट्राइंगल में हमने ट्राइंगल्स की काउंटिंग करनी है तो हम क्या करते हैं, जिस वर्टेक्स से लाइन खींची जाती है वहां से काउंटिंग शुरू करनी है। देखिए पहले हम ए से शुरू करेंगे, फिर बी से भी लाइन खींची गई है तो हम बी से शुरू करेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर ए से जो लाइनें खींची गई हैं वो कितनी हैं। यहाँ अगर हमारी लाइन जो यहाँ से बी से ये वाली लाइन और ये वाली है, अगर बी के बजाय वो ऊपर ऐसे खींची गई हो ऐसे, तब हम कैसे काउंटिंग करते हैं, हम उसी तरह से जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था, वन टू थ्री, फिर इसको ऐड कर लेते हैं, छः आएगा और कितनी लाइनें हैं उससे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर भी देखिए वन टू थ्री और ये हो गया फोर, तो एक जमा दो जमा तीन जमा चार और ये बन गया हमारे पास टोटल टेन। तो यहाँ पर इस लाइन तक ए वर्टेक्स से दस ट्राइंगल आ गए। अब हम यहाँ से ऊपर चलते हैं, यहाँ भी ऐसा ही करेंगे, चार तक आएगा और एक लाइन ये है एक दो तीन चार, तो यहाँ से भी दस मिलेंगी, फिर एक दो तीन चार, यहाँ से भी दस ट्राइंगल मिलेगी, मतलब ए वर्टेक्स से हमें तीस ट्राइंगल मिल जाएंगी। अब हम बी वर्टेक्स जो है यहाँ पर, यहाँ से काउंटिंग शुरू करेंगे कितनी ट्राइंगल्स बनती हैं।
तो देखिए बी वर्टेक्स से सबसे पहले ये एक ट्राइंगल आएगी बी से ऐसे, उसके बाद यही एक्सटेंड होके यहाँ तक चलेगी तो दो ट्राइंगल ये हो गई। फिर यही ट्राइंगल यहाँ तक एक्सटेंड होके आएगी तो तीन ट्राइंगल हो गई, बी से ही शुरू है ये, और फिर आगे सी तक चलेगी तो ये ट्राइंगल बन जाएंगी चार यहाँ से, तो टोटल ट्राइंगल हो गई बी से चार। अब हम बी ट्राइंगल बी वर्टेक्स से ही ऊपर चलेंगे, तो बी वर्टेक्स से जब ऊपर वाली ट्राइंगल में चलेंगे तो ऐसे एक ट्राइंगल देखिए ये आएगी, एक ये हो गई, फिर इसको एक्सटेंड एक्सटेंड करेंगे यहाँ तक तो एक और हो जाएगी। इसी तरह से इसको आगे तक बढ़ाएंगे तो एक ट्राइंगल ये होगी, इसी तरह से इसको आगे तक बढ़ाएंगे तो एक ट्राइंगल ये होगी, तो चार ट्राइंगल्स और हो गई। ये ऐसी ट्राइंगल्स हैं जो हमने ए वर्टेक्स से काउंट नहीं की हैं, ए से नहीं बनी है ये, ये बी वर्टेक्स से बनी है, तो चार ट्राइंगल्स और हो गई। अब इसके बाद हम बी वर्टेक्स से दो ट्राइंगल को मिला के जो एक ट्राइंगल बनेगी उसकी काउंटिंग करेंगे। देखिए ये ट्राइंगल जो मैं ग्रीन इंक के साथ ड्रॉ कर रहा हूँ, एक ट्राइंगल ये है, फिर इसको आगे तक बढ़ाएंगे तो एक ट्राइंगल ये हो जाएगी ऐसे यहाँ तक, और इसी को आगे तक बढ़ाएंगे तो एक ट्राइंगल ये हो जाएगी ऐसे यहाँ तक, ग्रीन इंक के साथ जो ड्रॉ कर रहा हूँ मैं, और इसी ट्राइंगल को आगे तक बढ़ाएंगे तो एक ट्राइंगल ये हो जाएगी। ये सभी यहाँ से शुरू है, पहले यहाँ तक थी, फिर आगे बढ़ती बढ़ती यहाँ तक पहुँच गई, तो कितनी ट्राइंगल हो गई, चार ट्राइंगल और हो गई, और कुल मिला के इतनी ही ट्राइंगल बनेगी। हमने ऐसा नहीं करना है कि ये ट्राइंगल जो है ये नहीं काउंट करनी है, क्योंकि ये ए वर्टेक्स से इसकी काउंटिंग हो चुकी है, इसकी भी, इसकी भी और इसकी भी, तो ये ट्राइंगल हमने काउंटिंग इनकी नहीं करनी है। जो ट्राइंगल थी उनकी काउंटिंग हम कर चुके हैं। तो कुल ट्राइंगल कितनी हो गई, दस, बीस, तीस, thirty four, thirty eight, forty two, total triangle आ गई फोर्टी टू, और ऑप्शन बी हमारा सही जवाब है फोर्टी टू। हमारी वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर count the number of rectangle in this figure. Rectangle मतलब आयत की गिनती करनी है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले एक लाइन, सबसे पहले एक आयत ऐसे है और उसके तीन पार्ट किए गए हैं, ए बी सी डी। और यहाँ पर देखिए जब ये एक रेक्टेंगल है तो इसकी काउंटिंग कैसे करनी है, कितनी रेक्टेंगल है इसके पास, हमने इसकी गिनती लिखनी है एक दो तीन, और जो गिनती आती है उसको हम टोटल कर देते हैं, तो ये बन जाएंगे हमारे पास छः। तो A B C D triangle से हमें कुल ट्राइंगल्स मिलेंगी छः। अब और यहाँ पर A B C D rectangle से हमें छः रेक्टेंगल मिलेंगी। अब कुछ और रेक्टेंगल हैं जो हमने काउंटिंग करनी है जिनकी, तो वो कहाँ से आएंगी? ई एफ जी एच। देखिए एक ई एफ जी एच जो SQUARE है उसके अंदर जो ई एफ जी एच एक SQUARE है उसके अंदर कितनी रेक्टेंगल बनेंगी, तो वो होंगी, देखिए यहाँ से एक ये आएगी, मतलब ऐसे एक ये होगी, एक ये आएगी, एक ये आएगी, इसी तरह से एक ये आएगी, चार ये हो जाएंगी और एक सबसे बड़ी ई एफ जी एच, तो पांच ये हो गई। अब कुछ और भी हैं जो हमने अभी काउंटिंग जिनकी नहीं की है। कौन सी आएगी? एक ये आएगी देखिए, और एक आएगी ऐसे, दो और हो गई, इसी तरह से दो ऐसे आएंगी, तो दो ये हो गई, दो ये आ गई। कुल मिला के छः जमा पाँच ग्यारह, तेरह दो पंद्रह, कुल मिला के इतनी ही इसमें रेक्टेंगल बनेंगी और ये हो जाएंगी पंद्रह। अब इस क्वेश्चन को हम थोड़ा फास्ट करते हैं। अब देखिए ये फिगर जो है यहाँ पर ए बी सी डी एक रेक्टेंगल है, तो इसकी काउंटिंग करेंगे एक दो तीन और टोटल मिला के आगे हमारे पास छः रेक्टेंगल। यहाँ पर ये जो SQUARE है ई एफ जी एच, और जब किसी SQUARE में हमने रेक्टेंगल की काउंटिंग करनी हो तो हम रो वाइज काउंटिंग करते हैं ऐसे और फिर टोटल कर लेते हैं, फिर कॉलम वाइज टोटल करते काउंटिंग करते हैं, कॉलम वाइज काउंटिंग करते हैं और उसका भी टोटल कर लेते हैं और उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो तीन गुणा तीन यहाँ से हमें मिलेंगी नौ, नौ, नौ रेक्टेंगल्स और हो जाएंगी, हमारा टोटल आ जाएगा फिफ्टीन। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो जिसमें हमने डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन किए। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे लगे होंगे और इन्फॉर्मेटिव भी लगे होंगे। आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को पहली बार विजिट किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.